हेलो एभीवान वेलकम टू क्रियेटिव पाद्वाय रोचा आज हम बनाने वाले हैं ग्लास पेंटिंग ओफ लक्षमी यह बीटिफिल ग्लास पेंटिंग बनाने के लिए हमें मैट्रियल्स चाहिए जैरोक्स पेपर और लक्षमी ग्लास और वेच्पी सेट ग्लास कलर्स ग्लास लाइनर्स यहां पे मैंने ब्लैक, फिल्वर, गोल्ड और कपर यूज़ किया है टेप और द्रॉइंग सेट या फिर वाइल पेपर बेक्राउंड के लिए पहले हम इस तरह से एटेच कर देंगे हमारे ग्लास या फिर ओएच्पी सीट लीचे हमारा कार्बन जो जैरोक्स कॉपी है रक्षमी जी का उसके बाद मैं यहां पे ब्लैक आउटलाइनर से डिजाइन को आउटलाइन कर रही हूँ आप चाहें तो पूरे पेंटिंग को ब्लैक आउटलाइनर से बना सकते हैं इससे रहल से आप पूरे पेंटिंग को बनाना हैSam इसको ड्राइए होने के लिए टू हावर्स रख सकते हैं उसके बाद आप कलरिंग trabalh हसकते हैं और ग्लास कलर्स को ट्राइ करने के लिए आप 24 आवार से 18 चोड़ सकते हैं इस तरह से पेस को भी मैं आप्लाइन दे रहे हैं ब्लैक आउटलाइनर से मैंने यहां पे कैमल का आउटलाइनर दूस किया है जो की ब्लैक, सिल्वर, कॉपर और गोल्ड में आता है इसका रिव्यू और अन्बॉक्सिंग वीडियो भी आपको मेरी चैनल पर मिल जाएगा तो अगर आप चाहें तो चेक आउट कर सकते हैं इसके इलावा मैंने यहां पे ग्लास कलर फेबिक रिल का यूज़ किया है इसका भी मैंने अन्बॉक्सिंग वीडियो बनाया है तो अगर आपको खरीजना है या फिर कुछ इंफरमेशन चाहिए ग्लास कलर्स या फिर लाइनर्स के बारे में आप वीडियो देख सकते हैं मैंने डेस्क्रिप्शन बॉक्स में उस सभी का लेक प्रोवाइट करते हुए डीटेलिंग के लिए मैंने यहां पे मेटालिक ब्रॉंच का यूज़ किया है जो कि हमारा जो कॉपर सेट होता है हो है आप चाहें तो पूरे प्रेंटिंग को ब्लैक से बना सकते हैं वो भी बहुत ही खुबसूरत लगता है इस तरह से मैं थोड़ा डीटेलिंग कर दोंगे मेटालिक गोल्ड से मैं च्वैलिरी ट्रॉ करूंगी और कुछ जगा पे मैं सिल्वर का यूज़ करूंगी जो कि थोड़ा बर्ल लुक देगा हमारी पेंटिंग को इस तरह से मैंने सारा जोल्ड पार्ट जो है वो गोल्ड से कम्प्लिट कर दिया है और मेटालिक सिल्वर से मैं थोड़ा सा जोईलरी में डिटेलिंग करूंगी मेटालिक कलर जो है यह ब्लेक बैक्राउंड में बहुत अच्छे से निकर क्या आता है यह हो गया कम्प्लीट अब हम कलरिंग पार्ट में जाएंगे मैंने यहां पे रेट और पिंग कलर को मिक्स करके एक डुएल इफेक्स किया है आप जाहें तो सिंगल कलर भी यूज कर सकते हैं पर डवल कलर से थोड़ा सा अच्छा लोग करता है इसलिए मैं दो कलर को इस तरह से मिक्स कर रहे हूं बहुत ही एजी है ग्लास पेंडिंग्स बनाना तो इस तरह से आप बना सकते हैं लाउच पे मैं क्रीन कलर और एलिफंट पे मैं काय कलर यूज करी हूं यह वाटर से लिवल कलर से तो आप इसको वाटर से मिक्स भी कर सकते हैं इसलिए मैं कुछ जगा पे कलर्स दे रहे हूं उसके बाद मैं ब्रस की मदद से वाटर की मदद से थोड़ा इसको लाइटनिंग करूंगी एक एफेक्ट लाने के लिए इस तरह से मैं बेग्रांड को भी कलर कर दूंगी स्काय कलर से एले हम कलर्स को अपलाई करेंगे और उसके बाद थोड़ा सा पानी से ब्रश को डिक करेंगे और एक पिस वाटर निकाल के हम पस उसको थोड़ा सा ब्लेंड करने हैं इससे थोड़ा लाइट एफेक्ट आएगा इस तरह से आप इसके ब्लेंड कर सकते हैं जब आपको दियान रखना है ज्यादा वाटर का यूस आपको इसमें नहीं करना है इस तरह से मैं पूरे बेग्ग्रांड को कलर कर दूँगी अब देख देख देंगे वाटर के साथ कितने अच्छे से मिक्स हो रहा है कर दो दूब खर दोब एगा है वेबर क्रिल का मैंने ग्लास कलर यूज किया है आप चाहिए को कैमेल कंपनी का भी ग्लास कलर यूज कर सकते हैं वो भी बहुत ही अच्छा है इस तरह से हम कंपिट कर देंगे बैग्ग्राउन को नीचे मैं ब्राउन और येल्लो मिच्स करके अप्लाइ करूंगी और ट्वेली भी पाट को मैं येल्लो अप्लाइ करूंगी वाट को ब्राउन मैंने कलर यूज किया है और यहां पे भी मैंने थोड़ा ब्राउन और येल्लो मिच्स करके एक एपक दिया है कॉटन में हम घ्रीन का यूज़ करेंगे उसके बाद आपको 24 आवर्स इसको छोड़ देना है ड्राय होने में और बेक्राउंड के लिए आप फॉइल पेपर का यूज़ कर सकते हैं फ्लेन या फिर ग्रेश करके और इसके इलावा आप ट्रोइंग सीट का भी यूज़ कर सकत हैं इस तरह से यह आपके उपर इपन है कि आपको कौन सा बेक्राउंड पैसंद है बहुत ही अच्छा लगता है कंपीर होने के बाद इसी तरह की इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए प्लीस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए प्रेटी पार्ट वाय रोजा और अगर यह वीडियो अच्छा लगे कि प्लीस लाइक विटन को क्लिक करें और थैंक यू फोर वाचिंग वाचिंग मैं वीडियोष